सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो को मिस नहीं कर सकें और ये बिल्कुल फ्री है।
हाय एवरीवन, मैं हूं AVNI। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं Salt के कुछ ऐसे हैक्स जो आपकी ब्यूटी को निखारने में बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। विश्वास नहीं होता तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो को। oily skin की सारी परेशानियों का जड़ एक ही है, हमारे चेहरे पे एक्सेसिव ऑयल। और इस ऑयल की वजह से हमारे चेहरे पे दाने निकलते हैं, पिंपल्स निकलते हैं, ब्लैक हेड्स, व्हाइट हेड्स और ना जाने क्या क्या। तो इसीलिए आप लोगों के लिए बहुत ही आसान सा सॉल्यूशन मैं लेके आई हूँ, जिसके लिए आपको चाहिए Salt और इससे हम लोग बनाएंगे टोनर को। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से उसको बनाना है और क्या इसके यूजेस हैं।
तो टोनर को बनाने के लिए हमें आधी कटोरी गर्म पानी चाहिए। इसमें मैं आधी चम्मच नमक ऐड कर दूंगी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा टोनर बनकर तैयार हो गया है। लेकिन इसको यूज़ करने से पहले आप इसे ठंडा होने दीजिए और ठंडा होने के बाद आप इसे एक बॉटल में कर लीजिए। हमारा टोनर बनकर तैयार है। दोस्तों, ये टोनर स्पेशली oily skin के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। फेस को वॉश करने के बाद आप ये टोनर अप्लाई कीजिए अपने पूरे फेस पर। जितना भी एक्सेसिव ऑयल रहता है आपके पोर्स के अंदर वो सब गायब हो जाएगा, बिल्कुल सब सोख लेगा वो। और साथ ही साथ जब आपके चेहरे से एक्सेसिव ऑयल चला जाएगा तो आपकी जितनी भी परेशानियां हैं स्पेशली oily skin से रिलेटेड वो सब दूर हो जाएंगी। तो ये है हमारा एक बहुत ही अच्छा सा और आसान सा टोनर।
मैट लिपस्टिक का चलन आजकल बहुत ज़्यादा है, सभी को पसंद भी बहुत आती है और आनी भी चाहिए क्योंकि ये काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है, काफ़ी लंबे समय तक चलती है। लेकिन इसको लगाने के बाद एक जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये कि इसको लगाने से हमारे जो लिप्स हैं वो काफ़ी खींचे हुए, फटे हुए, बिल्कुल ड्राई फील होते हैं और साथ ही इसमें क्रैक भी दिखाई देती हैं। तो इसका भी सॉल्यूशन Salt के पास है। किस तरीके से, चलिए मैं बताती हूँ।
तो इस Salt की मदद से हम लोग एक लिप स्क्रबर बनाने वाले हैं। इसके लिए मैंने एक चम्मच वैसलीन लिया है और इसमें मैंने एक ही चम्मच डाल दिया है Salt। इसको मिक्स कर लीजिए, हमारा जो स्क्रब है बनकर तैयार हो गया है। इसको आप अपने लिप्स पर अप्लाई करना है और इसकी मसाज करनी है, क्योंकि मैट लिपस्टिक अप्लाई करने से हमारे जो लिप्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं, फटे हुए हो जाते हैं। तो अगर आप इसकी मसाज करेंगे तो आपके लिप्स पर जितनी भी ड्राइनेस है वो दूर हो जाएगी, डेड सेल्स हैं वो सब दूर हो जाएंगे और आपके लिप्स बहुत ही स्मूथ और सॉफ्ट बन जाएंगे।
Salt आपके चेहरे को क्लीन करने में, उसमें जितनी भी गंदगी है उसको निकालने में, साथ ही साथ आपके चेहरे पे कोई बैक्टीरिया है या फिर आपके चेहरे पे कोई एलर्जी है उसको दूर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। तो इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, आप Salt की स्टीम ले सकते हैं जो कि आपके चेहरे के पोर्स को ओपन करके काफ़ी अच्छे से उसको क्लीन करेगा। तो चलिए देख लेते हैं किस तरीके से इसको करना है।
तो स्टीम लेने के लिए हमें गर्म पानी की ज़रूरत पड़ेगी। आप गर्म पानी ले लीजिए और इसी के अंदर हम लोग एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे और अब आपको इसकी स्टीम लेनी है। इस स्टीम लेने से दोस्तों आपके पोर्स में से जितना ऑयल है वो तो जाएगा ही, साथ ही उसमें जितनी भी गंदगी है, बैक्टीरियाज हैं वो सभी दूर हो जाएंगे। ये स्टीम जिनके एक्ने हैं वो ज़रूर लें, उनको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है इस नमक के स्टीम लेने से।
Salt की मदद से आप बहुत ही आसानी से इनएक्सपेंसिव और इफेक्टिव mouthwash बना सकते हैं जो कि एक एंटी फंगल और एंटी बैक्टीरियल तरीके से काम करेगा और आपके मुंह से बैड ब्रेथ की प्रॉब्लम को तो दूर करेगा ही और साथ ही आपके दांतों को बनाएगा एकदम वाइट।
इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि अगर आप इसके गार्गल करेंगे तो आपके अगर गले में कोई इन्फेक्शन है तो उनको भी दूर करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। ये आपको किस तरीके से करना है, चलिए मैं बताती हूँ।
तो Salt का mouthwash बनाने के लिए एक ग्लास में एक चम्मच नमक ले लीजिए। बहुत ही थोड़ा सा हमें बेकिंग सोडा लेना है और इसी के अंदर हम गर्म पानी ऐड कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा जो mouthwash है वो बनकर तैयार हो गया है। तो पानी गर्म आपको उतना लेना है जितना कि आप बर्दाश्त कर सके, ज़्यादा गर्म पानी भी यूज़ ना करें। इससे आप mouthwash कर सकते हैं, अच्छा साथ ही गार्गल भी कर सकते हैं। इसकी हेल्प से आपकी जितनी भी बैड ब्रेथ की प्रॉब्लम है वो भी दूर होगी और गले में कोई इन्फेक्शन है वो भी दूर होगा।
तो ये थे हमारे Salt के पांच ऐसे यूजेस जिनका यूज़ करके आप अपनी ब्यूटी को निखार सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं हमारे लास्ट यूज़ की, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। वो क्यों? क्योंकि वो आप लोग मुझे बताने वाले हैं कि क्या ऐसा यूज़ है जो Salt से हम वो कर सकते हैं। थोड़ा सा यूनिक होना चाहिए, तो आप लोग मुझे बताइए, कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि मुझे भी जानने का मौका मिले और हमारे जो बाकी व्यूअर हैं उनको भी जानने का मौका मिले। तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए कि इसके और क्या-क्या यूज़ हो सकते हैं, ज़रूर बताइए मुझे। और दोस्तों अगर आप वीडियो अच्छी लगी है तो like करना बिल्कुल मत भूलना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल को ग्रो करने के लिए काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। और साथ ही दोस्तों इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने फैमिली फ्रेंड्स में, कहीं पर भी मुझे सोशल मीडिया पे आप फॉलो कर सकते हैं, उनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Instagram पे मैं आजकल काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हूँ, तो आप वहाँ पे मेरी फ्रेंड बन सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
मेरी और भी इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए आप दिए हुए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं और आप वीडियो पे पहुंच जाएंगे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you so much.